कि एक रबघर बम्बे बोल 90 जल्सव पेट्रोल अकर बघर बम्बे बोल 90 जल्सव पेट्रोल सव मिला गा धागा उच्छार सेलंडर भागा कोई कोई रोख सके अहाँ तालिया बहाँ वाँ वाँ इस रही है कर बगड़ बंबे बोल नभभे डीजल सो पेट्रोल सो मिला गाधागा उचल सिलंडर भागा कोई रोक सके तो रोक ले मैं नाचती छंचन छंचन पालिकी में हो करके दाल चली रे जनता को करके बेहाल चली रे पालकी में हो करके दाल चली रे जनता को करके बेहाल चली रे चुमा ले गई बोरी यूरिया धूम मचा लो एक बार पुरा सदन जोड़ार तालिया वजा दे साहब इसका थोड़ाई को कर दो ऐसा लग रहा है कि हम बोल रहे हमारे पिता जी भी बोल रहे है इसका थोड़ाई को कम करो कि चुमा ले गई बोरी यूरिया धूम मचा लो मेरे राकाजे क्या हो रिया धूम मचा लो की दाम सही ना मिल पाया है चोपत हुई किसानी की दाम सही ना मिल पाया है चोपत हुई किसानी और सारी जनता है अमीर पर है गरीब उम्बानी बीच में खाने लगे भी चोलिया धूम चालो मेरे राकादे क्या हो रिया धूम चालो पर कि जब से आई वतन जब से आई वतन तन में लागी अगन महें गाई करानी कहाने लगी कभी आजी वतन तन में लागी अगन महें गाई करानी कहाने लगी कभी आजी वतन तन में लागी अगन और सुनिए गपंकियां आप एक बार तारियां सहाब बजा दिए मैं बहुत महिनत कर रहा हूं कि जब से आजी वतन तन में लागी अगन महंगाई गरानी कहाने लगी जब से आजी बतन तनी में लागी यगन और सहब इस समय महंगाई चरम सीमा पर है और महंगाई तो मैंने तब देखी जब मैंने द्वार पर एक अपने नीबू का पेड लगाया था और नीमू का पेड़ ही लोग उखाड कर लेकर चले गए तो महेंगाई दस रुपे का एक नीमू मिक रहा है तो मैंने सहब बहुत रखाया, बहुत प्रयास किया कि बच जाए लेकिन वो नीमू का पेड़ ही लोग उखाड कर लेकर चले गए और साहब तमाम एक पेरोडियां है, मैं आपको घंटों सुना सकता हूँ, लेकिन पेरोडियों की जलकियां देते हुए आपको बहुत कम समय जलकियां दे रहा हूँ, क्योंकि यादनी प्रमोजी को जाना है, और मुझे भी उनके सामने अपनी उपस्थिती दिखाना है, अप पूरे देश में कोरोना काल में कैसे कैसे साधियां हुई, उसका विवर्ण मैंने देने का प्रयास किया है, और पहली घटना मैंने भोपाल से उठाई है, सुनिएगा, अगर भोपाल की घटना की मैंने सची बयानगी कर दी हो, तो मुझे आशिरबाद दीजेगा, सुनिए परकी जब आ गया सुहाना, अपरेल का महीना, दूले के साथ बैठी, दुलहन बड़ी हसीना, संधन जी कहे रही थी, संधी मेरा नगीना, इतने मेक आया, अब सर फुलाए सीना, भगदर की भीड में गिरा, छोला पुलाओ पापर, भगदर की भीड में गिरा, छोला पुल पापर, पंडित को दख्षिना में मिला साथ आठ जहां पर तो स्वागतम बारातियों का, स्वागतम बारातियों का, अजील आठियों से होता है, स्वागतम बारातियों का, अजील आठियों से होता है, स्वागतम बारातियों का, लाठियों से होता है, जिम्मेदारे ऐसे सो रहे, जैसे कुंभ करन सोता है, जिम्मेढारे से सो रहे लिए पुरा सदन पुरा सदन एक बैंग-बैंग में जो बात हो गई यकिन बहुत बड़ी बात है जिम्मेढारे से सो रहे जैसे कुम्ह कनन सोता है और वह बाराजस सहब एक होटल में तहरी थी और होटल में केवल 20 आदमियों की परमिसन थी वहाँ पर मेरा भी परिवार उपस्थित था सुनिएगा वहाँ क्या घत्ना गटी कि हमारी शादी में 20 बाराती आए यार हमारी सादी में 20 बाराती आए यार एक होटल में है बेवस्था भोजन सहित यचार में होटल के बाहर थाया या खाने स्याम बाहर है आई इतने में होच्छा पामार पुलिस की कार पूनम हो कि मैं तो होटल के बाहर था यंदर हो गए बीस कि मैं तो होटल के बाहर था यंदर हो गए बीस और मैं भी अंदर जाओं तो पूरे होंगे 21 कूटम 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 कूटिया तालिया हो जाए से हमिगा तेल लगा दो कूटम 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 कूटिया तेल लगा दो कि जो अंदर थे अंदर रह गए जो बाहर थे बाहर जो अंदर थे अंदर रह गए जो बाहर थे बाहर और कुछ बाराती अंदर बिना मास्क के घुमे ना हर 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 महादेव कुछ बिना मास्क वाले बाराती उठ बेठ ठक करवावें कुछ बिना मास्क वाले बाराती उठ बेठ ठक करवावें कुछ मुरगा बनके कुणुकों की जैसी बांग लगावें हर हर महादेव हर हर महादेव तमाम एक पैरोडियां है साहब मैं आपको घंटो सुना सकता हूं लेकिन एक पैरोडी मैंने जो एक निवेधन किया है उस पैरोडी को सुना करके मैं अपना अश्छान लेता हूं क्योंकि प्रमोर जी को जाना है और अभी प्रमोर जी किसी काम से गए है वो कि मन्दिर स्टूना स्टूना साहे सुस्तु हुए काजी और परमी सन के चक्कर में है संत और हाजी हे बाबाजी बाजा बाजी की नाबाजी कि अपनी साधी में कैसे डीजे हम बजाएंगे अपनी साधी में कैसे डीजे हम बजाएंगे न तेदारों को न गिरन न च्डा न कचाएंगे कैसे ड्राम सिख करेंगी मेरी可是 अजा जी एक बार सुन्त तालिया बजादे आ यहां तालिया बच्टी है कि कैसे ड्रांट सिक करेंगी मेरी ग्रांट मदर्यादी हे बाबाजी बाजा बाजी की नबाजी अभी तिवाजी जी आने वाले हैं, मैं आपको दो-तीन में टाओर आपको काव की यात्रा कराना चाहता हूं, सुन्येगा साहब, जब कोरोना काल की घटना घटी, तो पूरा देश घर के अंदर बंद था, और उस समय का जो महाउल था, उस समय के महाउल को मैंने चार पंक्यो कि जब आगई जुलाई, कि जब आगई जुलाई, पानी में थी पढ़ाई, बेरोजगार जनता ही थी हवा हवाई, जब बंद हो गई थी, पंकज तेरी कमाई, चंडी बनी लुगाई, दो-चार लात खाई, ताली के लिए कभियों के मन तरस रहे थे, ताली के लिए कभियों के मन तरस रहे थे, सड़कों पे बिना पूछे, डंडे बरस रहे थे, तो चांदनी को कभू अपने, चांदनी को कभू अपने, अरे चांद से मिलाओगे, चांदनी को कभू अपने, चांद से मिलाओगे, खुद तो कर नहीं सकते, अरे मेरी कभ कराओगे, कभू अपन।